हेलो बच्चों, कैसे हो आप लोग? आशा करती हूँ सब कुशल होंगे। आइए आज आपका अध्याय सांख्यिकी के अंतर्गत हम चर्चा करेंगे बहुलक की। कक्षा नौ से याद कीजिए कि बहुलक दिए हुए प्रेक्षणों में वह मान है जो सबसे अधिक बार आता है, अर्थात उस प्रेक्षण का मान जिसकी बारंबारता अधिकतम है। साथ ही हमने अवर्गीकृत आंकड़ों के बहुलक ज्ञात करने की भी चर्चा कक्षा में की थी। यहाँ हम वर्गीकृत आंकड़ों का बहुलक ज्ञात करने की विधि की चर्चा करेंगे। आइए पहले एक उदाहरण की सहायता से यह याद करें कि अवर्गीकृत आंकड़ों का बहुलक हमने किस प्रकार ज्ञात किया था। आइए देखते हैं। पहला उदाहरण, किसी गेंदबाज द्वारा 10 क्रिकेट मैचों में लिए गए विकेटों की संख्याएं निम्नलिखित हैं। दो, छः, चार, पाँच, शून्य, दो, एक, तीन, दो, तीन। इन आंकड़ों का बहुलक ज्ञात कीजिए। आइए उपरोक्त आंकड़ों के लिए एक बारंबारता बंटन सारणी बनाएं, जैसा कि नीचे दर्शाया गया है। विकेटों की संख्या एवं क्रिकेट मैचों की संख्या। शून्य के लिए आप देखिए क्रिकेट मैचों की संख्या एक है और एक के लिए एक है और दो विकेटों की संख्या क्रिकेट मैचों की संख्या तीन है, तीन के लिए दो है, चार के लिए एक, पाँच के लिए एक और छः के लिए भी एक है। स्पष्ट है कि गेंदबाज ने अधिकतम मैचों यानी तीन में दो विकेट लिए हैं, अतः इन आंकड़ों का बहुलक दो है। ठीक है बच्चों, आइए आगे देखते हैं। एक वर्गीकृत बारंबारता बंटन में बारंबारताओं को देखकर बहुलक ज्ञात करना संभव नहीं है। यहाँ हम केवल एक वर्ग यानी क्लास ज्ञात कर सकते हैं जिसकी बारंबारता अधिकतम है। इस वर्ग को बहुलक वर्ग यानी मॉडल क्लास कहते हैं। इस बहुलक वर्ग के अंदर कोई मान है जिसे निम्नलिखित सूत्र द्वारा ज्ञात किया जा सकता है। बहुलक बराबर है L plus F one minus F zero बटा दो F one minus F zero minus F two, इस प्रकार गुना h, जहां L बराबर है बहुलक वर्ग की निम्न यानी निचली सीमा, h बराबर है वर्ग अंतराल की माप, यह मानते हुए कि सभी अंतराल बराबर मापों के हैं। F1 बराबर है बहुलक वर्ग की बारंबारता, F0 बराबर है बहुलक वर्ग से ठीक पहले वर्ग की बारंबारता तथा F2 बराबर है बहुलक वर्ग के ठीक बाद में आने वाले वर्ग की बारंबारता। आइए आपकी प्रश्नावली 14.2 का पहला प्रश्न हल करते हैं। निम्नलिखित सारणी किसी अस्पताल में एक विशेष वर्ष में भर्ती हुए रोगियों की आयु को दर्शाती है। देखिए, आयु वर्षों में 5 से 15 वर्ष के जो रोगी हैं उनकी संख्या है 6, 15 से 25 वर्षों की रोगियों की संख्या 11 है, 25 से 35 वर्षों के बीच में रोगियों की संख्या 21 है। इसी प्रकार 35 और 45 के बीच में 23 हैं, 45 और 55 के बीच में 14 हैं और 55 और 65 के बीच में 5 हैं। उपरोक्त आंकड़ों का बहुलक ज्ञात कीजिए। ये स्पष्ट है कि सबसे अधिक बारंबारता कितनी है? 23, जो कि वर्ग 35 और 45 के वर्ग में है। इसलिए बहुलक वर्ग हमारा कौन सा हुआ? 35 से 45। अब इसमें हम देखेंगे हमारा L का मान होगा 35 और H का मान होगा 45 में से 35 घटा दीजिए 10, और इसी प्रकार हम देखेंगे हमारा F1 कितना है 23 और F0 यानी F0 होगा 21 और F2 होगा 14। ठीक है बच्चों, आइए अब इसको हम सूत्र में रखेंगे और हल करेंगे। बहुलक वर्ग से ठीक पहले आने वाले वर्ग की बारंबारता हमने देखी थी 21 थी, और बहुलक वर्ग से ठीक बाद में आने वाली वर्ग की बारंबारता हमारे पास 14 थी, और ये हमारे पास सूत्र है L plus F one minus F zero two F one minus F zero minus F two गुणा एच। L हमारा 35 था प्लस 23 माइनस 21 बटा दो गुना तेईस माइनस इक्कीस माइनस चौदह गुना दस, और इसको हल करके हम पाते हैं पैंतीस प्लस दो बटा छियालीस माइनस पैंतीस गुना दस, और हमने हल किया इसे और हमें मिला पैंतीस प्लस बीस बटा ग्यारह और पैंतीस प्लस एक दशमलव आठ एक आया। जोड़ने से हमें मिलता है छत्तीस दशमलव आठ एक। अतः इस बंटन का बहुलक कितना हुआ? छत्तीस दशमलव आठ। यह दर्शाता है कि अस्पताल में भर्ती अधिकतम रोगी छत्तीस दशमलव आठ वर्ष के हैं। ठीक है बच्चों, समझ में आया? आगे प्रश्न करते हैं।
दूसरा प्रश्न, निम्नलिखित आंकड़े 225 बिजली उपकरणों के प्रेक्षित जीवन काल जो घंटों में दिए हुए हैं उनकी सूचना देते हैं। उपकरणों का बहुलक जीवन काल ज्ञात कीजिए। ठीक है बच्चों, जीवन काल घंटों में दिए हुए हैं, शून्य से 20, 20 से 40, 40 से 60 घंटे और 60 से 80, 80 से 100 और 100 से 120 और उनकी बारंबारता उनके सामने दर्शाई गई है 10, 35, 52, 61, 38 और 29। इसमें आप देखिए सबसे अधिक बारंबारता कौन सी है, ये है इकसठ। ठीक है, तो इसको हम ले लेते हैं F1। अब हमारे पास यहाँ पर 60 और 80, इसमें से हम L ले लेंगे 60 और F0 हमारा होगा बावन और F2 होगा अड़तीस। ठीक है बच्चों, आइए अब हम इसको सूत्र में रखते हैं और इसका मान निकालते हैं। बहुलक वर्ग के ठीक पहले आने वाले वर्ग की बारंबारता हमारे पास बावन थी और यहाँ पे हम F1 one minus F zero बटा दो F one minus F zero minus F two गुना एच। एल हमारे पास था साठ और एच था बीस और हमने F1 हमारे पास था इकसठ और F0 है फिफ्टी टू बावन और F2 है अड़तीस। बस अब ये मान हम इसमें रख देते हैं। ये हो जाएगा साठ प्लस इकसठ माइनस बावन बटा दो गुना इकसठ माइनस बावन माइनस अड़तीस गुना वर्गमाप कितना है बीस। इसको हल कर लेते हैं। ये आ जाएगा साठ प्लस ये इकसठ माइनस बावन हो गया नौ बटा एक सौ बाईस माइनस नब्बे गुना बीस। इस प्रकार साठ प्लस एक सौ अस्सी बटा बत्तीस, दो से काट देते हैं। ये हो जाएगा हमारे पास साठ प्लस नब्बे बटा सोलह।
नब्बे को सोलह से भाग दे देते हैं, सोलह पंजा अस्सी, छियानवे, सोलह दूना बत्तीस और हाँ बिल्कुल ये पाँच बार चला जाएगा और हमारे पास साठ प्लस पाँच दशमलव छः दो पाँच आएगा। इसको जोड़ देंगे पैंसठ दशमलव छः दो पाँच, ये हमारा बहुलक आएगा। ठीक है बच्चों, समझ में आया? अतः उपकरणों का बहुलक जीवन काल पैंसठ दशमलव छः दो पाँच घंटे है। ठीक है, आइए अगला प्रश्न करते हैं। निम्नलिखित आंकड़े किसी गांव के 200 परिवारों के कुल मासिक घरेलू व्यय के बंटन को दर्शाते हैं। इन परिवारों का बहुलक मासिक व्यय ज्ञात कीजिए, साथ ही माध्य मासिक व्यय भी ज्ञात कीजिए। यहाँ हम बहुलक करेंगे, हम माध्य सीख चुके हैं। यहाँ पर व्यय रुपए में दर्शाया गया है और परिवारों की संख्या भी दी गई है। हज़ार से पंद्रह सौ रुपये वाले चौबीस परिवार हैं। इसी प्रकार पंद्रह सौ से दो हज़ार वाले चालीस परिवार हैं, दो हज़ार से ढाई हज़ार वाले तैंतीस और दो हज़ार पाँच सौ से लेके तीन हज़ार तक अट्ठाईस, तीन हज़ार से तीन हज़ार पाँच सौ के बीच में तीस, तीन हज़ार पाँच सौ चार सौ के बीच में बाईस, इसी प्रकार चार हज़ार से चार हज़ार पाँच सौ के बीच में सोलह और चार हज़ार पाँच सौ से लेके पाँच हज़ार के बीच में सात। अब हमें बताइए सबसे ज़्यादा बारंबारता कौन सी है? बिल्कुल सही, हमारे पास है चालीस, तो इसको हमने ले लिया एफ वन और ये हमारी आ, बहुलक वर्ग हुआ। इसमें एल कितना हुआ? एल हुआ पंद्रह सौ और एफ ज़ीरो क्या हुआ? चौबीस और एफ वन तो हमने लिख लिया चालीस और एफ टू क्या हुआ बच्चों? इसके बाद वर्ग के बाद वाली कितनी है? तैंतीस और हमारे पास वर्ग माप कितना होगा? पंद्रह सौ में से एक हज़ार माइनस कर दीजिए, पाँच सौ।
ठीक है, अब इसको हम सूत्र में रख लेते हैं। देखिए, हमने देखा सबसे अधिक बारंबारता 40 है, जो कि वर्ग 1500 से 2000 में है, इसलिए बहुलक वर्ग हमारा 1500 से 2000 हुआ। बहुलक वर्ग की निम्न सीमा 1500 हुई और बारंबारता 40, बहुलक वर्ग की बारंबारता और वर्ग माप 500। बहुलक वर्ग से ठीक पहले आने वाले वर्ग की बारंबारता हमने 24 ली और बाद में आने वाली की बारंबारता 33। इस प्रकार हमारे पास फॉर्मूला क्या हुआ, L plus F one minus F zero बटा दो F one minus F zero minus F two गुणा एच। एल का मान है 1500 प्लस एफ वन कितना है 40 माइनस चौबीस बटा दो गुना चालीस माइनस चौबीस माइनस तैंतीस। अब देखिए हमारे पास इसको हल करके हमें मिलेगा 1500 प्लस सोलह बटा तेईस गुना पाँच सौ। इसको ऐसे ले लीजिए, यहाँ पर 1500 प्लस तीन सौ सैंतालीस दशमलव आठ दो छः मिलेगा, जिसको हम जोड़ेंगे तो हमें प्राप्त होगा एक हज़ार आठ सौ सैंतालीस दशमलव आठ तीन। अतः इन परिवारों का बहुलक मासिक व्यय कितना हुआ, एक हज़ार आठ सौ सैंतालीस दशमलव आठ तीन। ठीक है बच्चों, समझ में आया? आइए अगला प्रश्न करते हैं। प्रश्न चार, निम्नलिखित बंटन भारत के उच्चतर माध्यमिक स्कूलों में राज्यों के अनुसार शिक्षक विद्यार्थी अनुपात को दर्शाता है। इन आंकड़ों का बहुलक ज्ञात कीजिए। ये देखिए, प्रति शिक्षक विद्यार्थियों की संख्या यहाँ दर्शाई गई है और राज्य एवं संघीय क्षेत्रों की संख्या उसके सामने दर्शाई गई है। 15 से 20 की संख्या के सामने 3 है, 20 से 25 के सामने 8 है, 25 से 30 के सामने 9 है और 30 से 35 के सामने बारंबारता 10 है। इसी प्रकार 35 और 40 के सामने 3 है, 40 और 45 के सामने 0, 45 से 50 0 और 50 और 55 के सामने 2। अब बताइए बच्चों, सबसे ज़्यादा बारंबारता कौन सी दिखाई दे रही है? सबसे अधिक है 10, बिल्कुल ठीक। तो इसको हम F1 ले लेते हैं। अब इसके सामने कौन सी है हमारे पास वर्ग 30 और 35, तो ये हमारा हुआ बहुलक वर्ग। ठीक है, और इसमें हम देखते हैं हमारा L का मान कितना होगा 30 और वर्ग माप कितना होगा, 20 में से 5 घटा दीजिए या 35 में से 30 घटा दीजिए, ये बराबर है 5। ठीक है, और F0 कितना है बच्चों, 9।
ठीक है, और एफ टू कितना है, जो बाद वाली है, बहुलक वर्ग के बाद वाली बारंबारता ये है तीन। ठीक है, अब बस हम इसको सूत्र में रखते हैं और इसको हल करते हैं। ये देखिए हमने निकाल लिया, बारंबारता हमारे पास दस थी और हमारा वर्ग तीस पैंतीस में है, इसलिए बहुलक वर्ग हमारा तीस और पैंतीस है। बहुलक वर्ग की निम्न सीमा हमने निकाली तीस और बारंबारता एफ वन हो गया दस, वर्गमाप हो गया पाँच, बहुलक वर्ग के ठीक पहले आने वाली वर्ग की बारंबारता नौ हमने देखी थी और बहुलक वर्ग के ठीक बाद में आने वाली वर्ग की बारंबारता तीन। अब हम इसमें मान रख देते हैं। हमारे पास L का मान है तीस plus F one minus F zero, F one था दस माइनस नौ बटा दो गुना एफ वन यानी दस माइनस नौ माइनस तीन गुना एच, एच कितना था पाँच। ठीक है बच्चों, तो ये हुआ तीस प्लस एक बटा बीस में से नौ दस ग्यारह बारह, है ना, दोनों माइनस के साइन है तो हम इनको जोड़ लेंगे। तो बीस में से हमने बारह को घटाना है और गुना करना है यहाँ पे पाँच से, तो ये हमें मिलेगा तीस प्लस पाँच बटा आठ। ठीक है, जिसको हल करके हम देखेंगे हमें प्राप्त होगा तीस प्लस शून्य दशमलव छः दो पाँच। इस प्रकार तीस दशमलव छः दो पाँच हमारा बहुलक आया। यहाँ ये आंकड़े दर्शाते हैं कि अधिकतर राज्यों संघीय क्षेत्रों में प्रति शिक्षक विद्यार्थियों की संख्या तीस दशमलव छः है। ठीक है बच्चों, समझ में आया? चलिए अगला प्रश्न करें। दिया हुआ बंटन विश्व के कुछ श्रेष्ठतम बल्लेबाजों द्वारा एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट मैचों में बनाए गए रनों को दर्शाता है। यहाँ पे देखिए बनाए गए रन हैं और वहाँ बल्लेबाजों की संख्या है। तीन हज़ार से चार हज़ार के बीच में चार, चार हज़ार से पाँच हज़ार के बीच में अठारह, पाँच हज़ार से छः हज़ार के बीच में नौ, छः हज़ार से सात हज़ार के बीच में सात, सात हज़ार और आठ हज़ार के बीच में छः, आठ हज़ार से नौ हज़ार के बीच में तीन, नौ हज़ार से दस हज़ार के बीच में एक और दस हज़ार से ग्यारह हज़ार के बीच में एक। इन आंकड़ों का बहुलक ज्ञात कीजिए। अब बच्चों मुझे बताओ, सबसे ज़्यादा बारंबारता कौन सी दिखाई दे रही है आपको?
हाँ, बिल्कुल सही, अट्ठारह। ठीक है, तो इसके सामने ये हमारा बहुलक वर्ग हुआ और इसमें L का मान कितना हुआ? निम्न मान है चार हज़ार। और आप देख रहे हैं वर्ग माप कितना होगा, पाँच हज़ार से चार हज़ार घटा दीजिए, ये हुआ एक हज़ार। और ये तो आप जानते हो ये एफ वन हो गया, एफ ज़ीरो उससे पहले वाला और एफ टू उसके बाद वाली बारंबारता। ठीक है, अब हम इसको सूत्र में रख देते हैं। ये देखिए, L plus F one minus F zero बटा दो F one minus F zero minus F two गुना एच। L का मान चार हज़ार प्लस अठारह माइनस चार बटा दो गुना अठारह माइनस चार माइनस नौ गुना एक हज़ार। इसको अगर हम हल करते हैं तो हमें प्राप्त होगा चार हज़ार प्लस छः सौ आठ दशमलव छः नौ पाँच और जोड़ देंगे तो हमें चार हज़ार छः सौ आठ दशमलव छः नौ पाँच प्राप्त होगा। अतः इस बंटन का बहुलक कितना हुआ? चार हज़ार छः सौ आठ दशमलव सात रन। ठीक है बच्चों, समझ में आया? चलिए अगला प्रश्न करते हैं। एक विद्यार्थी ने एक सड़क के किसी स्थान से होकर जाती हुई कारों की संख्याएँ नोट की और उन्हें नीचे दी हुई सारणी के रूप में व्यक्त किया। सारणी में दिया प्रत्येक प्रेक्षण तीन मिनट के अंतराल में उस स्थान से होकर जाने वाली कारों की संख्याओं से संबंधित है। ऐसे सौ अंतरालों पर प्रेक्षण लिए गए। इन आंकड़ों का बहुलक ज्ञात कीजिए। कारों की संख्या और उनके सामने बारंबारता दर्शाई गई है। शून्य से दस सात है, दस और बीस के सामने चौदह, बीस और तीस के सामने तेरह, तीस और चालीस के सामने बारह, चालीस और पचास के सामने बीस, पचास और साठ के सामने ग्यारह, साठ से सत्तर के सामने पंद्रह और सत्तर से अस्सी के सामने आठ। ये आप देखिए स्पष्ट है कि सबसे अधिक बारंबारता कौन सी है बच्चों? हाँ, बीस। ठीक है, तो हमारे पास वर्ग कौन सा हुआ? बहुलक वर्ग हुआ चालीस से पचास, तो हमारा L का मान हुआ चालीस। ठीक है, और वर्ग माप कितना हुआ? पचास में से चालीस घटा दीजिए, दस। और F1 कितना हुआ? बिल्कुल ठीक, बीस। और F0 कितना हुआ? बारह। और F2 कितना हुआ बच्चों? ग्यारह। ठीक है, अब हम इसको सूत्र में रख देते हैं और परिकलित करेंगे। देखिए हमारे पास एल था 40 प्लस F one F one हमारे था 20 माइनस बारह बटा दो एफ़ वन, दो गुना बीस माइनस बारह माइनस एफ़ टू कितना है? ग्यारह। बहुत ही सरल है। और हमारे पास वर्ग माप कितना था? दस। ठीक है, तो इसको हल करते हैं। चालीस प्लस बीस में से बारह घटाएंगे, आठ आएगा। और ये बीस गुना दो कितना हुआ? दो गुना बीस हुआ चालीस माइनस तेईस गुना दस। ठीक है, और ये हमें मिलेगा चालीस प्लस आठ को दस से गुना कर देते हैं अस्सी, और इसको हम घटा देते हैं सत्रह आएगा। अब अस्सी को सत्रह से भाग देंगे तो हमें मिलेगा चार दशमलव सात। तो हमारा मान हुआ चालीस प्लस चार दशमलव सात, इस प्रकार चवालीस दशमलव सात। अतः इन आंकड़ों का बहुलक कितना हुआ? चवालीस दशमलव सात कार्य हैं। ठीक है बच्चों, समझ में आया? चलिए अगला प्रश्न करें। आपके गृह कार्य के लिए कुछ प्रश्न हैं यहाँ पे, ले लीजिए। पहला प्रश्न है, बंटन, वर्ग और बारंबारता दिखाई गई है। वर्ग है शून्य से पाँच, पाँच से दस, दस से पंद्रह, पंद्रह से बीस, बीस से पच्चीस। बारंबारता उनके सामने दर्शाई गई है दस, पंद्रह, बारह, बीस और नौ। इनके लिए बहुलक वर्ग कौन सा है? आपके पास चार विकल्प हैं। पहला पाँच से दस, दूसरा दस से पंद्रह, तीसरा पंद्रह से बीस और चौथा विकल्प है बीस से पच्चीस। आपको सही विकल्प चुनना है। दूसरा प्रश्न है बंटन। यहाँ पे प्राप्तांक हैं और उनके सामने विद्यार्थियों की संख्या है। दस से कम तीन, बीस से कम बारह, तीस से कम सत्ताईस, चालीस से कम सत्तावन, पचास से कम पिचहत्तर और साठ से कम अस्सी। इनके लिए आपको बहुलक वर्ग देखना है कौन सा है। पहला विकल्प है दस से बीस, दूसरा विकल्प है बीस से तीस, तीसरा विकल्प है तीस से चालीस और चौथा विकल्प है पचास से साठ। तीसरा प्रश्न है, किसी गांव में कृषि योग्य भूमि स्वामियों की बारंबारता बंटन सारणी नीचे दी गई है। भूमि का क्षेत्रफल हेक्टेयर में एक से तीन, तीन से पाँच, पाँच से सात, सात से नौ, नौ से ग्यारह और ग्यारह से तेरह है और उनके सामने बारंबारता है परिवारों की संख्या। यहाँ पे है बीस, पैंतालीस, अस्सी, पचपन, चालीस और बारह। इस गांव का बहुलक भूमि स्वामित्व ज्ञात कीजिए। ठीक है बच्चों, आइए अब आप सारांश देख लें। आज हमने क्या पढ़ा। वर्गीकृत आंकड़ों का बहुलक। एक वर्गीकृत बारंबारता बंटन में बारंबारताओं को केवल देखकर बहुलक को निर्धारित करना संभव नहीं है। आंकड़ों का बहुलक ज्ञात करने के लिए अधिकतम बारंबारता वाला वर्ग ज्ञात कीजिए। यह वर्ग बहुलक वर्ग कहलाता है। आंकड़ों का बहुलक एक ऐसा मान है जो इस बहुलक वर्ग में होता है। निम्नलिखित सूत्र का प्रयोग करते हुए वर्गीकृत आंकड़ों का बहुलक परिकलित किया जा सकता है। आइए सूत्र देखें। बहुलक बराबर है L plus F one minus F zero बटा दो F one minus F zero minus F two गुना एच, जहां L बराबर है बहुलक वर्ग की निम्न सीमा यानी निचली सीमा और H बराबर है वर्ग अंतराल की माप। यह मानते हुए कि सभी अंतराल बराबर मापों के हैं। F1 बराबर है बहुलक वर्ग की बारंबारता, F0 बराबर है बहुलक वर्ग से ठीक पहले वर्ग की बारंबारता तथा F2 बराबर है बहुलक वर्ग के ठीक बाद में आने वाले वर्ग की बारंबारता। ठीक है बच्चों, आशा करती हूँ आपको आज का पाठ समझ में आया होगा। खूब अभ्यास कीजिएगा। धन्यवाद।